एवरीवन, अभी हम लोग पढ़ेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ ट्रैक्शन सिस्टम। ठीक है, इसके पहले आ, मैंने आपको ये बता दिया था कि ट्रैक्शन क्या होता है या ट्रैक्शन सिस्टम क्या होता है। ट्रैक्शन सिस्टम के लिए आइडियल ट्रैक्शन सिस्टम के लिए रिक्वायरमेंट क्या है, इन सब के बारे में हमने डिस्कस किया था इसके पहले लेक्चर में। तो जिन्होंने आ, पहला लेक्चर नहीं देखा है, पहले आप फर्स्ट लेक्चर देख लीजिएगा, उससे भी पहले आप इंट्रोडक्शन देख लीजिएगा ताकि आपको समझ में आ जाए कि पढ़ना क्या है। ओवरऑल एक ब्रीफ आइडिया मिल जाएगा आपको कि ट्रैक्शन सिस्टम में क्या क्या पढ़ना है, ठीक है ना। उसके बाद जो है फर्स्ट लेक्चर देख लीजिएगा एंड then आप इस लेक्चर को देखिएगा, ठीक है ना, ताकि आपको थोड़ा समझ में आएगा, अच्छे से समझ में आएगा। मैं ऐसा मान के चल रहा हूँ, ठीक ना। आशा करता हूँ आप लोगों से ऐसा कि आप समझेंगे या समझे होंगे, क्लियर ना। तो आज हम लोग पढ़ेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन, कि इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन का क्लासिफिकेशन जो होता है, आ, मतलब आ, कहा जाए तो इलेक्ट जो ट्रैक्शन सिस्टम है, not electric traction system, traction system कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है। तो ट्रैक्शन सिस्टम मेनली हमारे जो होते हैं दो दो प्रकार के होते हैं। एक आप कह सकते हैं कि इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन सिस्टम और दूसरा कह सकते हैं कि नॉन इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन सिस्टम। समझ रहे हैं बात को? एक तो होता है इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन सिस्टम और दूसरा होता है नॉन इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन सिस्टम। अब आप बात करेंगे कि सर इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन सिस्टम और नॉन इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन सिस्टम में क्या अंतर है, तो समझिएगा एक एक चीज करके मैं बताऊंगा आपको। देखिए, नॉन इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन सिस्टम की बात अगर किया जाए तो उसमें हम इलेक्ट्रिसिटी का यूज नहीं करते हैं, मतलब उस ड्राइव को ऑपरेट करने के लिए कह लीजिए या एक स्थान से दूसरे स्थान तक स्थानांतरित करने के लिए या ले जाने के लिए हम लोग इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल नहीं करते हैं, तो वैसे सिस्टम को हम लोग कहते हैं कि वह नॉन इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन सिस्टम का पार्ट है। समझ में आ रही बात? वैसे सिस्टम को क्या कहते हैं हम लोग? नॉन इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन सिस्टम। जैसे जैसे कि आपका स्टीम इंजन हो गया, स्टीम इंजन में हमारा जो होता है इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल नहीं होता है, इसलिए वह किसके अंतर्गत आता है? तो नॉन इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन सिस्टम के अंतर्गत आता है। फिर हम बात करें आपका आ, डीजल इंजन की बात कर लेते हैं, not diesel electric engine, ध्यान रखिएगा इस बात को। किसका बात कर रहे हैं हम लोग? डीजल इंजन की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो डीजल इंजन में भी उसी को हम आईसी इंजन कहते हैं, इंटरनल कंबशन इंजन, उसमें भी हमारा जो है इलेक्ट्रिसिटी का यूज नहीं होता है। समझ रहे हैं बात को? अब बोलेगा सर डीजल इंजन में तो होता ही है, नहीं डीजल इंजन में नहीं होता है, डीजल इलेक्ट्रिक इंजन की बात जब करेंगे ना उसमें होता है, जो कि इलेक्ट्रिक इंजन में आ जाता है, ठीक है ना। तो अभी आपको सिर्फ जानना है कि डीजल इंजन की बात करें या आईसी इंजन की बात करें, ठीक है ना, और या फिर स्टीम इंजन की बात करें तो वह जो है किस में आता है? नॉन इलेक्ट्रिक इंजन में आता है। फिर दूसरा होता है इलेक्ट्रिक इंजन। अब आप बोलिएगा सर इलेक्ट्रिक इंजन जो है उसमें कौन सा होता है?
ठीक है, तो देखिए इलेक्ट्रिक इंजन में हम लोग पार्शियली कह लीजिए या फुल्ली कह लीजिए, कंप्लीटली हम लोग इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल करते हैं। तो वैसे इंजन को हम लोग या वैसे ट्रैक्शन सिस्टम को या वैसे ड्राइव को हम लोग कहते हैं इलेक्ट्रिक ड्राइव या इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन सिस्टम। जैसे कि आप बैटरी ड्राइव का एग्जाम्पल ले लो, है ना, उसमें भी आपका इलेक्ट्रिसिटी इस्तेमाल होता है, क्योंकि बैटरी को आपको पहले चार्ज करना पड़ता है एंड then उस बैटरी के मदद से जो मोटर होता है वह ऑपरेट करता है और फिर आपका जो व्हीकल होता है वह आ, मतलब स्टार्ट हो जाता है या एक जगह से आप दूसरे जगह तक उसको ले जा सकते हैं। या फिर आप डीजल इलेक्ट्रिक इंजन की बात कर लो तो diesel engine, diesel electric engine में भी रहता है, अंतर होता है थोड़ा सा कि उसमें हम मोटर का इस्तेमाल कर लेते हैं, अल्टरनेटर का इस्तेमाल कर लेते हैं, जिसके कारण से कि इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो जाता है डीजल Electric इंजन में, और उस इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल आप मोटर को ऑपरेट करने में या मोटर को ड्राइव करने में करते हैं, जिसके मदद से जो इंजन होता है वह एक स्थान से दूसरे स्थान तक चला जाता है। समझ रहे बात को? या फिर आप डायरेक्टली इलेक्ट्रिक इंजन की भी बात कर सकते हैं, जिसमें कि आप डायरेक्टली इंजन को आप एक जगह से दूसरे जगह तक ले जा सकते हैं। डायरेक्टली आपको क्या करना है, इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ करना है, और वह डायरेक्टली इलेक्ट्रिसिटी को क्या करेगा, मोटर तक ले जाएगा, और उसके बाद मोटर ऑपरेट होना स्टार्ट हो जाता है, और फिर उसके बाद आप आराम से इंजन को ड्राइव कर सकते हैं, है ना। समझ में आ गया होगा। तो आप पहले इसको नोट कर लीजिए, उसके बाद हम धीरे धीरे करके आगे एक एक करके डिस्कस करना स्टार्ट करेंगे और डिस्कस करते चलेंगे और आप समझते चलिएगा। तो हेडिंग डाल लीजिएगा पहले आप classification of a traction system. Traction system मतलब कितने प्रकार के होते हैं जनरली। देखिए ये ट्रैक्शन सिस्टम है आपका, ठीक है। ट्रैक्शन सिस्टम, ट्रैक्शन सिस्टम के दो पार्ट। पहला तो आपका ये हो जाता है आपका, देखिए पहला हो जाता है इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन सिस्टम, है ना। पहला कौन सा है, इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन सिस्टम। इसमें जैसे एग्जांपल में मैंने आपको बता दिया है इलेक्ट्रिक ड्राइव, फिर हो जाता है डीजल इलेक्ट्रिक ड्राइव। कंफ्यूज मत होइएगा डीजल इंजन या डीजल इलेक्ट्रिक इंजन में, दोनों में अंतर है। क्या अंतर है, एक एक करके हम आगे पढ़ेंगे। तो diesel electric engine, electric drive हो गया, फिर आपका आ जाता है बैटरी ड्राइव, है ना। तो ये तीनों जो है किसके एग्जांपल हैं, इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन सिस्टम के। अच्छा, दूसरा प्रकार की बात अगर हम करें तो वो होता है नॉन इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन सिस्टम। अब देखिए नॉन इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन सिस्टम में क्या होता है, जिसमें कि हम लोग डायरेक्टली मतलब इलेक्ट्रिसिटी को इन्वॉल्व नहीं कराते हैं, डायरेक्टली हम सिर्फ क्या करते हैं, मैकेनिकल पावर का इस्तेमाल करते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपका हो जाता है स्टीम इंजन ड्राइव या फिर आईसी इंजन ड्राइव या डीजल इंजन। देखो मैं यहाँ पे लिख दिया हूँ, सिर्फ लिखा हूँ डीजल इंजन, ना कि डीजल इलेक्ट्रिक इंजन लिखा हूँ। ध्यान दीजिएगा दोनों में अंतर है। सो आप स्टीम इंजन भी कह सकते हैं या फिर आईसी इंजन कह सकते हैं या फिर इसी को आप डीजल इंजन भी कह सकते हैं। ये आईसी इंजन और डीजल इंजन दोनों एक ही है, दोनों में कोई अंतर नहीं है। क्लियर है? तो ये हमारे किसके आ, मतलब पार्ट हो गए, नॉन इलेक्ट्रिक इंजन के पार्ट हो गए। ठीक है, अब देखिए एक एक करके दोनों के बारे में हम पढ़ेंगे, क्या होता है, कैसे ऑपरेट होता है, इन चीज़ों को हम पहले समझते हैं। तो पहला हेडिंग आप डाल लीजिएगा नॉन इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन सिस्टम।
देखिए नॉन इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन सिस्टम में मैंने आपको क्या बताया कि उसमें हम इलेक्ट्रिसिटी का यूज नहीं करते हैं। क्लियर है, उसमें हम इलेक्ट्रिसिटी का यूज नहीं करते हैं, मतलब कहने का है कि डायरेक्टली आप मैकेनिकल पावर का इस्तेमाल करके जो व्हील्स होता है ट्रैक्शन सिस्टम का उसको आप रोटेट करते हो और उसके रोटेशन के वजह से क्या होता है, जो ट्रैक्शन सिस्टम होता है वह मूव करना स्टार्ट कर देता है। समझ में आ रही बात? हाँ, देख लीजिए, the traction system which does not use electrical power, वैसा ट्रैक्शन सिस्टम जो कि इलेक्ट्रिक पावर को यूज नहीं करता है या इलेक्ट्रिक पावर का इस्तेमाल नहीं करता है, है ना, is called as non electric traction system. उसको हम क्या कहते हैं, नॉन इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन सिस्टम कहते हैं। समझ में आ रही है इतना बात? चलिए, जैसे कि एग्जाम्पल की बात किया जाए, एग्जाम्पल में आपका हो जाता है स्टीम इंजन ड्राइव और IC engine drive. Diesel engine भी आईसी इंजन को ही कहा जाता है। बहुत अच्छे। जैसे कि देखिए, आपको मैं यहाँ थोड़ा सा लेके चलता हूँ कि स्टीम इंजन क्या हो, स्टीम इंजन क्या होता है या फिर आपका जो आईसी इंजन क्या होता है। मैं पूरा डिटेल में नहीं जा रहा हूँ इसमें, ठीक है, लेकिन इसका आप बोलिएगा तो मैं आपको एक अलग से वीडियो बना करके प्रोवाइड कर दूंगा, क्योंकि यह सिलेबस में है नहीं, है ना। फिर ज़्यादा आपको अगर बताना स्टार्ट कर दूंगा, कहोगे कि सर बहुत पढ़ा देते हैं, जो सिलेबस में नहीं वो भी पढ़ा देते हैं, फिर बहुत मतलब मैसेज करना स्टार्ट कर दीजिएगा, यही सब मैसेज कर करके ग्रुप में पूरा भर दीजिएगा, तो परेशानी होने लगता है। इसलिए अगर आपको ज़रूरत होगा तो इसका मैं एक वीडियो बना करके छोटा सा मैं आपको अपलोड कर दूंगा, आप देख सकते हैं वहाँ पे सेम चैनल पे है Stem Academy, वहाँ पर से आप उसको देख सकते हैं, ठीक है, अपलोड कर दूंगा अगर आपको ज़रूरत होगा तब, ठीक। देखिए यहाँ पे ये हमारा क्या है ना, स्टीम इंजन है। अब देखिए स्टीम इंजन जो है उसमें क्या होता है, स्टीम इंजन का बेसिक कॉन्सेप्ट जैसे मैं आपको नॉर्मल बताता हूँ ताकि आप उसको रिलेट कर सकें। पढ़े होंगे thermal electrical power, thermal power plant पढ़े होंगे, है ना, थर्मल पावर प्लांट पढ़े होंगे। थर्मल पावर प्लांट में क्या किया जाता था, सेम कॉन्सेप्ट हम यहाँ पे यूज करेंगे, थोड़ा बहुत अलग होगा लेकिन कॉन्सेप्ट आपका वही होगा। क्या होगा तो उसमें आप देखते होंगे, मैं अब थर्मल पावर प्लांट की बात कर रहा हूँ, समझिएगा ताकि आप इस चीज़ को रिलेट कर लीजिएगा, फिर इसके बारे में भी मैं आपको बता दूंगा। तो थर्मल पावर प्लांट में क्या होता था, थर्मल पावर प्लांट में होता था कोल रहता था, मतलब कोयला रहता था, उसको हम क्या करते थे, जलाते थे फर्नेस में, है ना, जलाया जाता था, और उस कोयला के जलने के वजह से हीट प्रोड्यूस होता था। हीट प्रोड्यूस जो होता था फ्लू गैस के फॉर्म में, मतलब एक तरह से कहिए प्रोड्यूस होता था। उस हीट को आप क्या करते थे, बॉयलर के थ्रू पास कराते थे, है ना। अब बॉयलर में क्या रहता था, वाटर रहता था, ठीक है, बॉयलर में क्या रहता था, वाटर रहता था, और उस वाटर, उस बॉयलर में जो वाटर रहता था वह धीरे धीरे टेम्परेचर अधिक होने की वजह से स्टीम में कन्वर्ट हो जाता था, और उस स्टीम को आप क्या करते थे, कलेक्ट कर लेते थे। कलेक्ट करने के बाद आप उस स्टीम को हाई प्रेशराइज करके टरबाइन पे अप्लाई करते थे। यहाँ तक सेम है, टरबाइन पे अप्लाई करते थे, उसके बाद अल्टरनेटर रहता था, रोटेट करके और आप इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर लेते थे। बट यहाँ पे आपको इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने का जरूरत नहीं है। बाकी उसके पहले वाला जो कॉन्सेप्ट है सेम रहेगा। क्या रहेगा? तो हम पहले कोयला को क्या करते हैं, जलाते हैं। कोयला जब जल जाता है, जलने के कारण से क्या होगा, हीट प्रोड्यूस होता है। उस हीट को हम क्या करते हैं, बॉयलर के थ्रू पास कराते हैं। उस बॉयलर में पानी रहता है, है ना, और पानी जो होता है वह धीरे धीरे अधिक टेम्परेचर होने की वजह से स्टीम में कन्वर्ट हो जाता है। उस स्टीम को आप जमा कर लेते हैं, फिर उसके बाद आप स्टीम सिलेंडर में भेजते हैं जहां पे कि पिस्टन लगा होता है, और वह पिस्टन जो होता है, पिस्टन और रॉड वगैरह रहता है, वह जो है डायरेक्टली आप कह लो कि व्हील से कनेक्टेड रहता है, और उस पिस्टन के मूवमेंट के कारण जो होता है व्हील रोटेट करना स्टार्ट कर देता है, और व्हील जैसे ही रोटेट करना स्टार्ट कर देता है वह धीरे धीरे क्या होगा, आगे की ओर बढ़ना आरंभ कर देता है। जैसे कि आप देखिए यहाँ पे आपको मैं बता रहा हूँ, देखिएगा यहाँ से आपको है, मैं आपको एक बेसिक छोटा सा डायग्राम की मदद से भी रुक जाइए बताता हूं ताकि आपको समझ में आ जाए, फिर मैं इसको बताता हूं आपको। जैसे देखो यहाँ पे मैंने एक डायग्राम लिया है, उस डायग्राम को आप समझिएगा, देखिएगा लिखना होगा लिखिएगा, नहीं अगर मन होगा तो कोई ज़रूरत इसको लिखने का नहीं है, ठीक है ना। इस चीज़ को आप बस समझ लीजिए। जैसे कि देखिए यहाँ पे हमने एक छोटा ये वाला जो डायग्राम है आपका, ये डायग्राम आपका किसका है, स्टीम इंजन का है ना, किसका है, स्टीम इंजन। ये स्टीम इंजन के बारे में भी पढ़ रहे हैं, और यूट्यूब का चैनल भी Stem Academy है, Stem Academy, S T E M है ना, S T E M, STEM Academy. आप इसको भी जो है अगर अच्छा लगे तो इसको आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ पे आपको जो भी और अदर वीडियोस होंगे या फिर ऑब्जेक्टिव वगैरह आपको यहाँ पे मिलता रहेगा, ठीक है। तो हम अभी फिलहाल किसके बारे में पढ़ रहे हैं, तो स्टीम इंजन के बारे में पढ़ रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या कॉन्सेप्ट यूज होता है या किस प्रकार से यूज किया जाता है। आप कंस्ट्रक्शन देख पा रहे होंगे, कंस्ट्रक्शन अगर आप देख रहे होंगे तो इसमें आप देखिए यहाँ से समझिएगा कि ये जो होता है, ये वाला है आपका क्या है, हम्म यहाँ पे देखिए ये आपका एक पेन पेन यूज किया हुआ है, इसको हम बोलते हैं पेन। पेन कहने से मतलब है कि जिसपे कि हम कोयला को रखते हैं। अब कोयला को काहे के लिए रखेंगे, तो जलाने के लिए रखेंगे, है ना। तो देखो यहाँ पे हमारा कोल इनलेट है, यहाँ से हम क्या करते हैं, जो भी कोयला होता है, है ना, उस कोयले को हम छोटे छोटे पार्ट में रखते हैं। हम नहीं कि बड़ा बड़ा हम लोग उसका चट्टान नहीं यूज़ करते हैं जो कि जल नहीं पाएगा अच्छे से। तो कोयला को हम स्मॉल पार्ट मतलब छोटे छोटे टुकड़े में करके क्या करते हैं, इसको हम डायरेक्टली भेजते हैं कहाँ पे, यहाँ पैन पे। पैन क्या होता है, मतलब जिसके ऊपर की कोयला को रखा जाता है, ठीक है। देख सकते हैं आप, ये पैन यहाँ पे है आपका, ये पैन है आपका, ये वाला पार्ट जो है ये आपका क्या है, पैन है। और ये वाला जो आपका बना हुआ है ये आपका क्या है, छोटे छोटे टुकड़े में आपको कोयला का मार्किंग किया हुआ है जो कि दिखाया गया है। अब देखिए यह कोयला क्या होगा, जलेगा। यह कोयला क्या होगा, जलेगा। जब जलेगा, यहाँ पे जलते हुए भी दिखाया गया है, फायर देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, जब जलेगा तो इसके द्वारा आपको क्या होगा, यहाँ पे टेम्परेचर प्रोड्यूस मतलब मिलेगा, हाई टेम्परेचर मिलना स्टार्ट हो जाएगा। High temperature in the sense कह सकते हैं कि एक फ्लू गैस के फॉर्म में आपको मिलेगा, है ना।
फ्लू गैस या धुआं जो मिलता है वो अभी गर्म ही रहता है, तो फ्लू गैस जो होगा वह आपको यहाँ पे मिलना स्टार्ट कर देगा। समझिएगा बात को, है ना। अब ध्यान से अगर आप देख पा रहे होंगे तो यह फ्लू गैस या हॉट गैस जो होता है यहाँ से आपको पास कराया जा रहा है। अब यहाँ से जो पास कराया जा रहा है तो ये वाला पोर्शन क्या है, ये वाला पोर्शन आपका क्या है, बॉयलर है, ठीक है। ये वाला पोर्शन क्या आपका बॉयलर है। इस बॉयलर में आपका वाटर कलेक्ट किया हुआ रहता है, पानी क्या रहता है, जमा किया हुआ रहता है, जो कि इस हॉट गैसेस के मदद से धीरे धीरे गर्म होकर के स्टीम बन जाता है, भाप बन जाता है। समझ रहे बात को। और एक चीज और देख लीजिएगा, यहाँ से जो हॉट गैसेस होता है, यह हॉट गैसेस ऐसे करके इधर पास कर जाता है। हॉट गैसेस क्या होता है, ऐसे करके इसको सिर्फ पास कराया जाता है, जो कि धुआं के फॉर्म में रहता है, देखते होंगे। तो स्टीम इंजन जब भी देखोगे तो उसमें बहुत सारा धुआं निकलता है। अगर आपको प्रैक्टिकली देखना है तो गदर मूवी देखा होगा, है ना। गदर में जब भी पाकिस्तान से सन्नी देओल भाग के आ रहा होता है इंडिया, तो उस टाइम में देखे रहे होंगे कि पूरा का पूरा कोयला दिया जाता है और जलाया जाता है, और फिर और मतलब जो जलने के बाद फ्लू गैसेस के मदद से हमारा जो है ट्रेन रन करता है और साथ साथ में धुआं भी साइड से छोड़ते जाता है। इसको और भी देखना है आपको तो पटना स्टेशन पे जो है ना वहाँ पे एक छोटा सा डमी बनाया हुआ है, स्टीम इंजन का ही है, वो भी आप देख सकते हैं, तो उससे भी आपको थोड़ा बहुत आइडिया मिलेगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ से आपका ये हॉट गैस क्या होगा, जो कि पास कर जाता है, जो कि चिमनी बना रहता है ऊपर पे, आप देखे होंगे ट्रेन के ऊपर पे बना रहता है, वहां से आपका हॉट गैस इस तरह से पास हो जाता है। यहाँ तक समझिएगा। अब आते हैं यहाँ पे, ये जो वाटर आपका था, ये वाटर आपका धीरे धीरे किस चीज में कन्वर्ट हो रहा है या क्या, क्या बन गया, भाप बन गया। अब ये भाप देखो यहाँ पे आपका एक चीज यहाँ पे है जो कि आपका भाप को कलेक्ट करने के लिए यूज किया जाता है। यहाँ से आओ, ये आपका डोम है, यहाँ पे क्या है, डोम। डोम मतलब एक गुंबद टाइप से हम बना लेते हैं जिसमें कि हम भाप को जमा कर सकें, समझ रहे बात को, जिसमें कि हम भाप को जमा कर सकें। तो ये जो हमारा है यहाँ पे आपका सारा का सारा भाप यहाँ पे क्या होगा, जमा हो जाएगा, जो कि आपका क्या लिखा है देखिए, हाई प्रेशर स्टीम लिखा हुआ है, ठीक है ना। क्या लिखा हुआ है, हाई प्रेशर स्टीम, ये वाला, ठीक है। अब हाई प्रेशर स्टीम है। अब देखो ये वाला भी हमारा एक प्रकार का वाल्व भी है जो कि स्टीम रेगुलेटिंग मैकेनिज्म आप कह सकते हो कि कितना स्टीम को हमें भेजना है, है ना, कितना स्टीम को भेजना है, कितना प्रेशर से भेजना है, इसको हम लोग कहते हैं, जिसको देखो आप यहाँ से देख रहे होगे स्टीम रेगुलेटिंग मैकेनिज्म है, जो कि स्टीम को कंट्रोल करने के लिए या रेगुलेट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अब इसमें देखना कि ये स्टीम जो है धीरे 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 आपका यहाँ पे पहुंच रहा है। कहाँ पे पहुंच रहा है, तो ये स्टीम सिलेंडर में। समझ में आ रही बात? स्टीम जो आपका डोम में सेव था या डोम में जो आप कलेक्ट कर रहे हो, कंटिन्यूसली जो कलेक्ट हो रहा है, वहां से प्रेशराइज्ड करके इस स्टीम रेगुलेटिंग मैकेनिज्म के द्वारा होते हुए यह स्टीम जो है धीरे धीरे कहाँ पे आ रहा है, तो ये आपका स्टीम सिलेंडर में आ रहा है।
अब देखो जब स्टीम सिलेंडर में आएगा, यहाँ ध्यान से देखिएगा लिखा हुआ आपका हाई प्रेशर स्टीम, मतलब प्रेशराइज्ड होके हाई प्रेशर में यहाँ पे स्टीम आपको मिल रहा है। इसमें किसमें, स्टीम सिलेंडर में, ठीक है। अब ध्यान से अगर यहाँ देखिएगा कि इस स्टीम सिलेंडर में यहाँ पे देखिए एक पिस्टन लगा हुआ है, पिस्टन लगा हुआ है। ये पिस्टन जो होगा जब इधर से स्टीम आएगा तो ये पिस्टन को इधर धक्का देगा कि नहीं देगा? बिल्कुल, अगर इधर से आएगा हाई प्रेशर में स्टीम आएगा तो इस पिस्टन को क्या करेगा, धक्का देगा। जैसे इस पिस्टन को धक्का देगा तो ये पिस्टन आगे की ओर मूव करेगा, आगे की ओर मूव करेगा। अब देखिए यह पिस्टन जो है, यहाँ पे आ जाइए, एक क्रैंक के मदद से, ये जो है आपका एक रॉड टाइप से आपका बना हुआ जिसको कि हम क्रैंक बोलते हैं, ये जो होता है कनेक्ट किया हुआ होता है। यहाँ देखो एक छोटा सा कनेक्ट किया हुआ है और इसको, इसको हम कनेक्टिंग रॉड बोलते हैं, जो कि कहाँ कनेक्ट रहता है, तो इस व्हील पे कनेक्ट रहता है। कहाँ कनेक्ट रहता है, इस व्हील्स पे कनेक्ट किया हुआ रहता है। समझ रहे हैं बात को? एक बार फिर से आप देख लीजिए, मैं रिपीट कर दे रहा हूं। यहाँ पे आपके पास पिस्टन है, यह पिस्टन जो है आपका क्रैंक के मदद से, कनेक्टिंग रॉड के मदद से इस व्हील्स से क्या हुआ है, कनेक्ट किया हुआ है, ठीक। अब यहां से समझते हैं कि जब यहाँ पे प्रेशर आएगा, हाई स्टीम का प्रेशर आएगा, ये पिस्टन को क्या करेगा, धक्का देगा। जैसे ही इस पिस्टन को धक्का देगा, जैसे ही इस पिस्टन को धक्का देगा, ये पिस्टन क्या करेगा, आगे की ओर मूव करेगा। और यह जैसे आगे की ओर मूव करेगा, यह जो है आपका, ये यहाँ पे फोर्स अप्लाई करेगा और यह व्हील आपका क्या करेगा, कुछ इस डायरेक्शन में रोटेट करना स्टार्ट कर देगा। समझ रहे बात को? कुछ इस डायरेक्शन में रोटेट करना स्टार्ट कर देगा। और जैसे ही यह व्हील रोटेट करेगा, मतलब आप कह लो कि आपका स्टीम इंजन जो है एक मतलब मूव करना स्टार्ट कर देगा। अब बोलेगा सर एक व्हील से कैसे हो सकता है? नहीं भैया, इसमें बहुत सारे व्हील जो होते हैं ना, सब इंटरकनेक्टेड होते हैं, है ना। क्या होते हैं, इंटरकनेक्टेड होते हैं। अब बोलेगा सर वो कैसे, इसको भी आपको देखना है तो मैं आपको दिखाता हूं। देखो, देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं, इस चीज को आप देखिए यहाँ पे, ठीक है। ये भी व्हील है आपका एक, यहाँ पे देखिए दूसरा व्हील है और यहाँ पे आप देखिए तीसरा व्हील है, है ना। अब मैं ऐसा कुछ है क्या, लग रहा है कि आपको ये व्हील, ये व्हील या ये व्हील सब आपस में कनेक्टेड है? आपको लग दिख रहा होगा, अगर आपको स्पष्ट पिक्चर दिख रहा होगा तो आप देख सकते हैं कि ये व्हील यहाँ पे देखो अलग अलग प्रकार के आपका रॉड यूज किया हुआ है, क्रैंक जिसको बोल रहे हो, और इससे भी आपका इस्तेमाल किया हुआ है। मतलब एक व्हील अगर रोटेट करेगा तो इसके साथ साथ ये और ये दोनों व्हील रोटेट करेगा। मतलब अगर ये रोटेट किया तो डेफिनेटली ये और ये दोनों आपका क्या होगा, रोटेट करेगा। समझ रहे हैं बात को? अब यह भी रोटेट करेगा, यह भी रोटेट करेगा, तो एक साथ समझो ना कि पूरा का पूरा इंजन मूव करेगा ना जी। समझ रहे बात को? तो यही चीज हमारा, ये सेम कॉन्सेप्ट हमारा किस में यूज किया जाता है, स्टीम इंजन में यूज किया जाता है। समझ में आ रही होगी बात? यहाँ पे भी आपको अगर देखना है तो आप देख सकते हैं, हालांकि नेमिंग नहीं किया हुआ है, बट उस चीज से आप रिलेट करना चाहें तो कर सकते हैं। देखो यहाँ पे आपका फ्लेम है, स्टीम है, ठीक है ना। यहाँ पे आपको देखो ये आपका बॉयलर हो गया जहाँ पे कि जलाया जा रहा है, क्या जिस कोल जो होगा उसको जलाया जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे आपको कोल को जलाया जा रहा है, यहाँ पे कोल जलेगा, ठीक। अब यह कोल जलने के बाद जो फ्लू गैसेस होगा कुछ इस तरह से इधर हमारा क्या हो रहा है, पास हो रहा है। अब यह कंप्लीट पोर्शन जो हमारा क्या है, ये बॉयलर है, हमारा क्या है बॉयलर, जिसमें कि वाटर जमा किया हुआ है। और यह जो फ्लू गैसेस है आप देखो इधर से आपका निकल जाएगा, चिमनी है उधर से आपका पास कर जाएगा, ठीक है ना, इधर से आपका पास कर जाएगा। और यह जो वाटर है वह फ्लू गैस के मदद से या टेम्परेचर के मदद से हमारा क्या हो रहा होगा, गर्म हो रहा होगा। धीरे धीरे वह उसका टेम्परेचर अधिक होने के कारण वह स्टीम में कन्वर्ट हो रहा होगा। और जब एक बार स्टीम बन गया तो अब देखो यहाँ पे हमारा डोम बना हुआ है, इस डोम में हमारा डोम गुंबद जिसको बोलते हो, इसमें आप स्टीम को क्या करो, कलेक्ट कर लो, जमा कर लो। और फिर और फिर उस स्टीम को आप देखो इधर से आपको भेजा जा रहा है। यहाँ पे देख लो, यहाँ पे, यहाँ पे आप ध्यान से अगर आपको विजिबल है, होप सो दिख रहा होगा माइट बी, है ना। यहाँ पे आप देखो यहाँ से रेगुलेटिंग मैकेनिज्म के मदद से यहाँ पे आ गया और यहाँ पे देखो पिस्टन बना हुआ है, ये पिस्टन हमारा यहाँ पे देख, देख सकते हैं, ये इसको धक्का देगा, धक्का देने की मदद से ये हमारा क्या हुआ, यहाँ और यहाँ ये दोनों आ गया, इसमें हमारा क्या होगा, रोटेशन स्टार्ट होगा। और जब एक बार इसमें रोटेशन स्टार्ट हुआ, हालांकि ऐसे होगा भैया समझिएगा, है ना, इस डायरेक्शन में एक बार यह रोटेट करेगा, साथ में यह भी रोटेट करेगा, साथ में यह भी रोटेट करेगा, मतलब एक रोटेट करेगा तो जितने भी व्हील्स होंगे वहां पे सारे के सारे व्हील्स क्या होंगे, रोटेट करना स्टार्ट कर देगा। और जब व्हील्स रोटेट करेगा तो आसानी से इंजन को मूव कराया जा सकता है एक जगह से दूसरे स्थान तक या एक जगह से दूसरे जगह तक, आप क्या कर सकते हो, उसको भेज सकते हैं। समझ में आई बात इतना, है ना। तो ये कॉन्सेप्ट जो है हम लोग स्टीम इंजन में यूज करते हैं, जो कि आपके सिलेबस में नहीं है और आपके, आपको पढ़ना भी नहीं है, लेकिन आप जानिए, जानिएगा तो बहुत अच्छा लगेगा। स्टीम इंजन का आविष्कार किसने किया था, तो आ, जेम्स वॉट ने किया था, ठीक है। और आपसे पूछा जाए तो कब किया था, तो शायद ये सत्रह सौ मतलब 1769 के आसपास में किया था। मुझे एग्जैक्ट डेट नहीं, ईस्वी याद नहीं है, मतलब साल जो कौन सा साल में किया था वो मुझे याद नहीं है। आप लोग एक बार गूगल करके चेक कर लीजिएगा, है ना, कि किस साल में किया था। लेकिन जेम्स वाट ने किया था स्टीम इंजन का आविष्कार सत्रह सौ सड़सठ या मतलब उनहत्तर, मतलब साठ से सत्तर के बीच में है, एग्जैक्ट मुझे याद नहीं है, आप एक बार चेक कर लीजिएगा, ठीक है। माफ करिएगा उसके लिए, मुझे, मुझे याद नहीं है। हाँ, तो आते हैं इस पे वापस। तो अब होप सो आपको समझ में आ गया होगा कि आप स्टीम इंजन का कैसे इस्तेमाल करते हैं और किस प्रकार से चलाया जाता होगा, क्लियर ना। तो सेम मैं एक बार रिपीट कर दे रहा हूँ, मतलब समराइज कर दे रहा हूँ इस चीज़ को, तब हम आगे बढ़ेंगे। क्या हो गया, यहाँ पे आप पेन का इस्तेमाल किए, पेन जो है आपका जिसपे कि कोयला रखा जाता है, कोयला को बर्न किया जाता है, बर्न करने के बाद हॉट गैसेस मिलता है, अर्थात फ्लू गैस जो कि टेम्परेचर अधिक रहता है उसका। इस हॉट गैसेस को आप पास कराते हैं किधर से भाई, तो बॉयलर के द्वारा। बॉयलर में क्या रहता है, पानी। वह पानी क्या होता है, गर्म होकर स्टीम बन जाता है। स्टीम को आप कलेक्ट कर लेते हो कहाँ पे, डोम में, ठीक है।
और उसके बाद स्टीम रेगुलेटिंग मैकेनिज्म के मदद से आप उसको कहाँ भेजते हो, तो स्टीम सिलेंडर में। स्टीम सिलेंडर में आपका पिस्टन रहता है जो कि क्रैंक के मदद से आपका और कनेक्टिंग रॉड के मदद से व्हील्स से क्या रहता है, कनेक्टेड रहता है। जैसे ही आपका कह लीजिए कि स्टीम सिलेंडर में आपका स्टीम आता है या पिस्टन को पुश करता है, पुश करने के मदद जब जैसे ही पुश करेगा स्टीम इस पिस्टन को मूव कराएगा, यह कनेक्टिंग रॉड और क्रैंक क्या करेगा, इस व्हील्स को रोटेट करेगा, ठीक है। और यह व्हील्स के साथ में सारा व्हील्स जो होता है इंटरकनेक्टेड रहता है, जिसके कारण से आप कह सकते हैं कि पूरा का पूरा इंजन मूव करना स्टार्ट कर देता है, ठीक है ना। देखिए इसका बहुत सारा डिसएडवांटेज था भाई, बहुत। एक तो लंबे समय तक नहीं चल सकता था, रीजन था कि आपको कंटिन्यूअसली फ्रिक्वेंटली कह लीजिए कि कोल की आवश्यकता थी और फ्रिक्वेंटली वाटर की आवश्यकता थी। तो हर स्टेशन पे ऑलमोस्ट कह लीजिए कि कोयला भरा जाता था, कह लीजिए जो भी स्टेशन रहता था जहाँ पे, और पानी भरा जाता था ताकि वह चल सके। एक बार जब बंद हो गया मान लो इंजन, तो फिर स्टार्ट करने में बहुत टाइम लग जाता था, मतलब टाइम कंज्यूमिंग था, जिसको कि आप कह सकते हो स्टार्टिंग टाइम जो था इंजन का वो क्या था, बहुत ज़्यादा था। एक चीज़ और इसमें आता है कि देखिए जब आप कोल रख रहे हो ना, तो कोल स्टोरेज के लिए आपको जगह की आवश्यकता होगी, है ना। तो कोल्ड स्टोरेज रहना इसके लिए कोल्ड स्टोरेज का होना जरूरी था। फिर जब कोल्ड स्टोरेज है तो जब कोल जल रहा होगा तो उसमें आप देखेंगे कि ऐस भी बनेगा, मतलब उसका जो राख कह लीजिए वह भी बनेगा, तो उसको भी जमा करने के लिए जगह चाहिए। तो ये सब बहुत सारा दिक्कत इसमें होता था, इसलिए धीरे धीरे तो आप समझ रहे हो मॉडिफाई किया गया, ठीक है ना। मॉडिफाई करके फिर धीरे धीरे डीजल इंजन पे लाया गया, मतलब खोज किया गया, फिर से उसको रिसर्च किया गया, फिर आया डीजल इंजन रोल में। अब भी डीजल इंजन भी जो है आपका मैकेनिकल पावर ही देगा, आगे देखेंगे उसके बारे में, ठीक है, या उसके बारे में हम चर्चा कर लेंगे अभी, ठीक ना। तो इस तरह से आप समझ सकते हैं किसके बारे में, तो स्टीम इंजन ड्राइव के बारे में। होप सो आपको क्लियर हुआ होगा, होप सो समझे होंगे कि स्टीम इंजन जो है कैसे वर्क करता है या किस प्रकार से काम करेगा हमारा, ठीक है ना। ये भी देख लिए होंगे, कुछ ऐसा ही रहता है भैया, ठीक ना। आप देखिएगा, आपको कहीं मौका मिले ना तो आप एक बार जरूर देखिएगा, ठीक है ना। आपको बताए हैं गदर मूवी देखिएगा, वहां पे भी आपको ये मिल जाएगा। नहीं अगर तो कहीं कहीं स्टेशन पे जो होते हैं ना, वहाँ पे आपको डमी टाइप से बना के रखा जाता है देखने के लिए। जैसे पटना जंक्शन पे भी है, मैंने बताया था आपको ऑलरेडी, वहाँ पे भी आप जाके देख सकते हैं, देखने में मना ही नहीं है। लेकिन ऐसा मत कीजिएगा कि उठा के घर लेके चले जाइएगा, है ना। आजकल चोरी भी हो रहा है, इंजन इंजन चोरी हो जा रहा है भाई कहीं से। चलिए अब आते हैं हम लोग, दूसरा है आपका डीजल इंजन, है ना। सिर्फ डीजल इंजन, ना कि डीजल इलेक्ट्रिक इंजन। वह भी हमारा किसका प्रकार है, तो मैकेनिकल का ही प्रकार है, ठीक है। देखिए डीजल इंजन जो होता है, ये हमारा है किसका एग्जाम्पल भैया, तो डीजल इंजन का, ठीक है, जिसमें कि हम डीजल यूज करते हैं एज ए फ्यूल। अब देखना यहाँ पे, अब फ्यूल को जलाने के लिए भी हम एक मतलब चैम्बर बनाते हैं, ठीक है, वहां पे फ्यूल को जलाया जाता है, है ना। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, आपको विजुअल होगा, एक minute let me check first. देखिए ये हमारा डीजल इंजन है, है ना, ये हमारा डीजल इंजन है, ये हमारा कंट्रोल केबिन है जिसमें कि लोको पायलट बैठे हुए रहते हैं, ये हमारा केबिन है, ये कंप्लीट केबिन है। अब इस बस बेसिक मैं आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। विशेष अगर कोई आपको चाहिए होगा विशेष में और मतलब डीप में जानना होगा तो मैं आपको छोटा सा वीडियो बना करके अपलोड कर दूंगा, ठीक है। बट आपको अगर रिक्वायरमेंट होगा तब, हालांकि सिलेबस में नहीं है, मैं पहले ही बता दे रहा हूँ। उसके बाद देखो ये सर पूरा केबिन है आपका, ठीक है, ये पूरा पूरा क्या है, केबिन बना हुआ है। अब समझिएगा ये डीजल इंजन है, ये डीजल इंजन में क्या रहेगा, एक आ, मतलब कह लीजिए कि एक चैम्बर टाइप से बना हुआ रहेगा और उस चैम्बर में डीजल आपका रखा रहेगा, मतलब फ्यूल कह लीजिए उसमें डाला जाता है। फ्यूल जो है जलता है, ठीक ना, कंप्रेशन के मदद से और एक्सपेंशन के मदद से कह लीजिए, उसमें भी आपको साफ्ट यूज किया जाता है, है ना, साफ्ट रहता है, वह साफ्ट जो होता है व्हील्स से कनेक्ट होता है, ठीक, इतना समझ लीजिए। जैसे कि मैं आपको बताना चाह रहा हूँ ऐसा कि मान लीजिए ये कोई आपका एक चैम्बर मान लीजिए, ठीक है, देखिए ऐसा कोई आप मान लीजिए एक गैस चैम्बर है जिसमें कि आपका फ्यूल्स यहाँ पे रहता है, ठीक, यहाँ पे कुछ ऐसा समझ लीजिए, एक इधर ऐसे पिस्टन रहता है, एक ऐसे इधर पिस्टन रहेगा बना हुआ, ठीक, और यहाँ से आपका एक पिस्टन रहता है कुछ इस प्रकार से ऐसा बना हुआ। देखो मैं रफली बना रहा हूँ, मैं पहले बता रहा हूँ ये सिलेबस में है नहीं, आपको ज़रूरत होगा बताइएगा, मैं डिटेल से इसको बताऊंगा कि कैसे फिर ये डीजल कैसे जलता है, कैसे पिस्टन से कनेक्ट होता है, सारी चीज़ बताऊंगा मैं, ठीक। तो उसके बाद यहाँ से आप कह लीजिए कि एक व्हील रहता है जो कि कुछ इस तरह से ऐसे कनेक्ट किया हुआ रहता है। तो इधर से देखो एक रहता है एयर पास किया किया जाता है और इधर से बाहर होता है, ठीक, मतलब इधर से एयर पास करेगा और इधर से धुआं जो होता है बाहर निकलेगा, क्योंकि जब भी डीजल जलेगा तो धुआं भी तो बाहर होना ही होना है, ऐसा तो नहीं है कि नहीं होगा। तो यहाँ पे जैसे इन किया जाता है एयर, एयर आने के बाद धीरे धीरे देखो क्या होता है कि जब एयर आता है, एयर आने के बाद धीरे धीरे बहुत एयर भरने लगता है, भरने लगता है, भरने लगता है इसमें, और कंप्रेस होने लगता है, ठीक है, मतलब कहिए कंप्रेस, जैसे ही कंप्रेस होता है धीरे धीरे टेम्परेचर उसका क्या होता है, बढ़ना स्टार्ट कर देता है। जब टेम्परेचर बढ़ना स्टार्ट तो यहाँ से हमारा क्या किया जाता है, फ्यूल से डाला जाता है, अर्थात डीजल डाला जाता है। जब एक पर्टिकुलर टेम्परेचर के पार होता है ना, है ना, तो जैसे ही डीजल उसमें आप डालते हो ना तो वह जलना स्टार्ट कर देता है, ठीक है। जब जलेगा तो फिर आप यहाँ पे सेम आएगा, गैस प्रोड्यूस करेगा, है ना, गैस बनाएगा, और वह गैस क्या करेगा, इस पिस्टन को धक्का देगा, है ना, उस पिस्टन को धक्का देगा, और धक्का देने के वजह से हमारा ये भी हमारा क्या है, क्रैंक शाफ्ट और कनेक्टिंग रॉड रॉड की मदद से यह व्हील्स में हमारा क्या है, कनेक्ट किया हुआ है। जैसे ही यह शाफ्ट आपका ये क्रैंक शाफ्ट इसको धक्का देगा, यह जो आपका है पिस्टन यह धक्का देगा, यह व्हील हमारा क्या करेगा, रोटेट करना स्टार्ट कर देगा। और जब एक बार व्हील हमारा रोटेट करना स्टार्ट कर दिया तो समझ लो कि यह व्हील फिर दूसरे व्हील से कनेक्ट होगा, फिर तीसरे से कनेक्ट होगा, सारा का सारा व्हील्स क्या होगा, स्टार्ट कर जाएगा। सेम टाइम में आपका इधर से जो धुआं निकलता है वह इधर से आपका बाहर निकलने लगेगा और इधर से आपको एयर कंटिन्यूसली अप्लाई करते रहना पड़ेगा। तो एयर का रिक्वायरमेंट है जलने के लिए, एयर भी दिया आता है और फ्यूल्स भी दिया जाता है ताकि जलता है। और जो जलने के बाद से जो धुआं कह लो या फिर जो फ्लू गैस प्रोड्यूस होता है वह गैस के मदद से पिस्टन को धक्का दिया जाता है। जब धक्का दिया जाता है तब फिर क्या करता है, ये व्हील रोटेट करता है। अब यह व्हील रोटेट करेगा तो यह वाला कभी ऊपर आएगा कभी नीचे आएगा, कुछ इस तरह से प्रोसेस चलता रहेगा और फ्यूल कंटिन्यूसली जलता रहेगा और फिर ये हमारा रोटेशन भी कंटिन्यूसली होता रहेगा। The same thing we are using here also. Diesel engine है, इसमें हमारा फ्यूल वगैरह रहता है, जमा किया हुआ रहता है, उसको जलाया जाता है, जलने के मदद से हमारा, अब देखो जो जब जलेगा तो एक छोटा सा आप कह लीजिए कि व्हील्स रहता है, उसके बाद उसको आप शाफ्ट के मदद से यहाँ पे हम कपलिंग कर दिए। कपलिंग करने का मतलब, अब देखो यहाँ पे फ्लूइड कपलिंग है। फ्लूइड कपलिंग का मतलब आप वहाँ पे वाटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मतलब लिक्विड कहने का मतलब लिक्विड भी कर सकते हैं, या फिर आप एयर का भी यूज कर सकते हैं कपलिंग के लिए, ताकि आपका रोटेशन हो सके, है ना, क्या हो सके, रोटेशन हो सके। तो इस इंजन के जलने के बाद जो हमने बताया था आपको कि एक व्हील होता है, वह व्हील रोटेट करेगा, उस व्हील्स को कनेक्ट कर दिया जाता है किससे भैया, तो गियर बॉक्स के मदद से हम कनेक्ट कर देते हैं, कहाँ पे, व्हील्स से ही। हालांकि यहाँ पे भी याद करो एक टरबाइन टाइप से होता था, फिर एक अल्टरनेटर कनेक्ट कर देते थे, कुछ ऐसा, है ना। तो टरबाइन टाइप से मैं बोल रहा हूँ, टरबाइन मत समझ लेना, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा एक व्हील्स रहता है, ठीक, और वह व्हील्स जो होता है फ्लूइड कपलिंग की मदद से हमारा गियर बॉक्स की मदद से यहाँ व्हील से कनेक्ट होना, कनेक्ट कर दिया जाता है। और यहाँ पे आप अगर देख पा रहे होंगे तो एक व्हील्स दूसरे से कनेक्ट है, तीसरे से कनेक्ट है, चौथे से कनेक्ट है, सब आपस में इंटरकनेक्टेड है, ठीक है। और ये हमारा क्या है, कनेक्टिंग रॉड है, और ये हमारा क्या है, ट्रैक है, ट्रैक जिसपे कि आपका जो इंजन होगा या जो ट्रैक्शन सिस्टम होगा वह रन करेगा, दौड़ेगा या चलेगा, है ना, दौड़ेगी या चलेगी, <laughs> राइट ना। चलिए देखिए, तो यहाँ पे हमारा क्या होगा, फ्लूइड कपलिंग का इस्तेमाल कर रहे हैं और डायरेक्टली हम लोग जो व्हील्स रहता है उसको कनेक्ट करके रखे हैं व्हील से। तो जब यहाँ पे हमारा व्हील्स रोटेट करेगा एंड then इसके रोटेशन के वजह से ही हमारा ये व्हील भी रोटेट करेगा। अब यह रोटेट करेगा तभी ये व्हील रोटेट करेगा, और जब यह व्हील रोटेट करेगा तब जा करके आपका जो ट्रैक्शन सिस्टम होगा एक जगह से दूसरी जगह स्टार्ट हो जाएगा जाना। समझ में आ रही बात? तो यही कॉन्सेप्ट आप यूज करते हो किसमें, डीजल इंजन में। अब एक चीज समझना आपको कि कहीं पे हमने इलेक्ट्रिसिटी की बात करी है क्या, कहीं पे इलेक्ट्रिक पावर का यूज किए हैं? नहीं किए हैं। इसलिए मैं आपको बोल रहा हूं कि ये सभी जो होते हैं किसके पार्ट होते हैं, तो नॉन इलेक्ट्रिक इंजन या नॉन इलेक्ट्रिक Traction System के पार्ट होते हैं। समझ में आ रही बात? चलिए आशा करता हूं कि समझ में आया होगा। चलिए आज रहने देते हैं, उसके बाद चलो एक बार ये भी देख लो आप इलेक्ट्रिक Traction System के बारे में, फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे, ठीक है। देखो इलेक्ट्रिक Traction System में हमने क्या बताया था आपको कि इलेक्ट्रिक Traction System में जो होता है उसमें हम इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल करते हैं, या तो पार्शियली कह लो या तो कंप्लीटली हम इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल करते हैं, ठीक। उसको हम किसके अंतर्गत रखते हैं, तो इलेक्ट्रिक इंजन के अंतर्गत रखते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप देखो, the traction system uses electricity partially और कंप्लीटली। वो ऐसा Traction System जिसमें कि हम इलेक्ट्रिकल पावर का इस या इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल करते हैं पार्शियली या फिर कंप्लीटली, पूरा या जगह जगह पे हम इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल करते हैं, उसको हम किसके अंतर्गत रखते हैं, तो इलेक्ट्रिक Traction System के अंतर्गत रखते हैं। और अथवा it is a type of a traction system that uses electrical energy for the movement of a vehicle at any stage. अब देखो यह मतलब दोनों कहने का मतलब एक ही है, बस मैंने थोड़ा सा लैंग्वेज चेंज कर दिया इसका। यह एक प्रकार का Traction System है जो कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी का यूज करता है ताकि व्हीकल को एक जगह से दूसरे जगह या व्हीकल में मूवमेंट ला सके, है ना। उसको हम किसके अंतर्गत रखते हैं, तो इलेक्ट्रिक Traction System के अंतर्गत रखते हैं, जिसमें कि आपका आता है कौन सा, electric drive. Electric drive, electric drive कहने से मतलब है कि आप डायरेक्टली, जैसे जो आजकल का इंजन हो गया है वो सब इलेक्ट्रिक इंजन है, डायरेक्टली आप ओवरहेड कंडक्टर बनाते हो, ओवरहेड कंडक्टर के मदद से आप वहाँ पे एक पेंटोग्राफ बना रहता है, बताएँगे पेंटोग्राफ क्या होता है, कैसे होता है, मतलब कैसे ओवरहेड में क्या होता है, सब बताएँगे भाई, बस सुनते रहो खाली, है ना। अभी जो जो बता रहे हैं वो टर्म आप एटलीस्ट याद रखो, डिटेल में इन सब के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, है ना। तो वह ओवरहेड कंडक्टर से डायरेक्टली पेंटोग्राफ की मदद से हम इलेक्ट्रिकल पावर लेते हैं और इंटरनली जो होता है ट्रांसफार्मर वगैरह लगा होता है और हमारा डायरेक्टली मोटर तक पहुंच जाता है, सप्लाई जो है मोटर तक चला जाता है। तो उसको हम लोग रखते हैं किसके अंतर्गत, इलेक्ट्रिक ड्राइव के अंतर्गत। दूसरा आपका बोल रहे हैं डीजल इलेक्ट्रिक ड्राइव। देखो यहाँ पे भी डीजल इंजन का यूज है, लेकिन जो व्हील रोटेट करता था ना उसके साथ में हम एक अल्टरनेटर अटैच कर देंगे, बताएँगे आपको, है ना, उसके बारे में आपसे हम चर्चा करेंगे। तो diesel engine, diesel electric drive है ना, जिसमें कि इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस किया जाता है और उसमें हमारा फिर मोटर रहता है, फिर मोटर की मदद से हम, अ, व्हील को, अ, या व्हील में जो होगा मूवमेंट वो प्रोड्यूस कर सकते हैं या मूवमेंट ला सकते हैं। लास्ट है आपका बैटरी ड्राइव। तो बैटरी ड्राइव में आप जैसे व्हीकल देख रहे होंगे, आपका इलेक्ट्रिक बस हो गया या इलेक्ट्रिक कार हो गया या, अ, जो ई रिक्शा जिसको आप बोलते हो, ये सब हमारा बैटरी ड्राइव का ही पार्ट है। समझ में आई बात यहाँ तक? चलिए ठीक है ना। तो हमारा बैटरी ड्राइव था, ठीक, यहाँ तक समझ गए। आज हम लोग इतना तक ही रखते हैं, नहीं वीडियो लेक्चर आपका लंबा हो जाएगा, फिर आप बोर होने लगेंगे, होप सो सो भी जाएंगे, वीडियो चल रहा होगा और आप नींद ले रहे होंगे, कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो आप इतना ही रखते हैं, छोटा वीडियो है, आप आराम से उसको देखिएगा, साथ साथ में नोट भी करते जाइएगा, ठीक है। अगर किसी भी प्रकार का कोई क्वेरीज हो या कोई डाउट हो तो बेझिझक आप पूछिएगा, है ना, बेझिझक आप पूछ लीजिएगा, या कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके भी बताइएगा। मैं कोशिश करूंगा कि आपका जो भी क्वेरीज है या जो भी सवाल है उसको मैं उसका सॉल्यूशन प्रोवाइड करा सकूं या उसको मैं समझा सकूं, ठीक है। या फिर किसी भी प्रकार का कोई फीडबैक देना हो तो आप बिल्कुल दे सकते हैं, बट थोड़ा सा एक रिक्वेस्ट है कि जो लैंग्वेज यूज़ करते हैं वह मर्यादित लैंग्वेज का इस्तेमाल कीजिए, ताकि आपको भी अच्छा लगे और जो सामने वाला पढ़ रहा है उसको भी अच्छा लगे, ठीक है। चलिए, आशा करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा कि स्टीम इंजन क्या होता है या फिर जो डीजल इंजन होता है वह क्या होता है। दोनों आप एक बार देखिएगा, नहीं समझ में आए तो दोबारा एक बार वीडियो लेक्चर को देखिएगा, डेफिनेटली आप समझेंगे, मुझे ऐसा विश्वास है, ठीक है। तो आज के लिए हम लोग इतना ही रखते हैं, फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में। धन्यवाद।